वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं जातीय आंदोलन और किसान आंदोलन के बारे में। इससे पहले इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आप न्यू हैं चैनल पर तो प्लेलिस्ट में क्लासेस ऐड हैं, आप पढ़ सकते हैं। और अभी Modern Indian history इन क्लासेस में चल रही है जो कि डे वाइज सीरीज़ है। अगर आप इस क्लास की पीडीएफ पाना चाहते हैं या अदर किसी कोर्स की आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर जा कर के study for civil services का ऐप डाउनलोड करके आप अपना कोर्स परचेज़ कर सकते हैं। और Gyan sir coupon code apply करके आपको 20% का तुरंत डिस्काउंट भी मिल जाएगा। जो भी कोर्स आप ज्वाइन करते हैं, चाहे वो स्टेट पीसीएस का एग्ज़ाम हो, RO aro का एग्ज़ाम हो या फिर आप अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको उसी ऐप में मिल जाएगी। फुल स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है, डेली प्रैक्टिस कराई जाती है, पेड क्विज मिलेंगी, टेस्ट सीरीज़ मिलेंगी और डाउट क्लियर करने के लिए अलग से ग्रुप प्रोवाइड किया जाता है जहां पर आप अपने डिस्कशन कर सकते हैं डाउट्स को लेकर के। तो ये होगी आपके कोर्स से रिलेटेड जानकारी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज जो हमें पढ़ना है जातीय आंदोलन और उसके साथ साथ किसान आंदोलन। जातीय आंदोलन में सबसे पहले पढ़ना है Depressed Classes Mission, जो कि 1906 में शुरू हुआ। ये एक लिस्ट है जिसमें आपको सारे आंदोलन दिखेंगे, किस वर्ष प्रारंभ हुए आंदोलन, उनका क्षेत्र क्या था और उस आंदोलन का क्या प्रभाव रहा या किस कारण से आंदोलन शुरू हुए, वो सारा इस लिस्ट में दिया गया है। तो 1906 में Depressed Classes Mission शुरू हुआ बॉम्बे वाले क्षेत्र में और यह मिशन विट्ठल जी रामजी शिंदे के द्वारा शुरू किया गया था। 1917 में शिंदे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में अस्पृश्यता की प्रथा को नकारने वाले प्रस्ताव पारित कराने में सफल भी रहे थे। अगला है दलित आंदोलन, जो कि महारों का था। मुख्य नेतृत्वकर्ता इसके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। 1924 में शुरू होता है महाराष्ट्र में। अब देखिए जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, ये अछूतों की दशा सुधारने के लिए बहुत सारे प्रयास करते हैं। इसमें 1924 में डिप्रेस्ड क्लासेस इंस्टीट्यूशंस की इन्होंने स्थापना करी। 1927 में मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत का प्रकाशन किया। 1927 में समाज समता संघ की स्थापना की और 1942 में अनुसूचित जाति संघ का गठन भी किया। अगला है सत्य शोधक आंदोलन, जो कि ज्योतिबा फूले द्वारा जो स्थापित किया गया था Satyashodhak Samaj, उसके द्वारा शुरू हुआ 1873 में महाराष्ट्र में। इन्होंने ब्राह्मणवाद का विरोध किया, दलितों के उद्धार का प्रयास किया, अस्पृश्य हो जाएं वह चाहे महिलाएं हों, इन सभी की दशा सुधारने का प्रयास इसके द्वारा किया गया। ज्योतिबा फुले ने सार्वजनिक सत्य धर्म के समर्थन और गुलामगिरी के विरुद्ध भी कार्य किया।
और ज्योतिबा फूले जाति विरोधी आंदोलन से संबंधित हैं, ये याद रखना है। अरवीपुरम आंदोलन है अगला, इसका नेतृत्व किया श्री नारायण गुरु ने अठारह सौ अट्ठासी में केरल में। दलितों और शोषित वर्ग के अधिकारों के लिए संघर्ष किया इसमें मुख्यतः जो केरल के इर्जावास या इरवास जनजाति से संबंधित थे। श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना भी की 1902 से 1903 ईस्वी के बीच। नेक्स्ट है नायर आंदोलन, इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता सी वी रमन पिल्लई थे, के रामकृष्ण पिल्लई और एम पद्मनाभन पिल्लई थे। अठारह सौ इक्यानबे में शुरू हुआ नायर आंदोलन केरल में। ब्राह्मणों के विशेषाधिकार को चुनौती दी गई और अठारह सौ इक्यानबे में रमन पिल्लई द्वारा मलयाली मेमोरियल की स्थापना भी की गई। 1914 में पद्मनाभन पिल्लई द्वारा नायर सेवा समिति का गठन किया गया। इन आंदोलन से संबंधित जो समितियां हैं वो मैच द फॉलोइंग में आती हैं या फिर डेट पूछी जाती है, कथन भी बनते हैं इनसे, तो पूरी लिस्ट अच्छे से प्रिपेयर करिए। अगला है कैवर्तास, इनके द्वारा कैवर्तास आंदोलन शुरू हुआ जो बाद में माहिष्य बन गए थे। अठारह सौ सत्तानबे से चलता रहा मिदनापुर बंगाल में। अठारह सौ सत्तानबे में जाति निर्धारणी सभा का गठन हुआ था और 1901 में माहिष्य समिति की भी स्थापना करी इन्होंने। जस्टिस पार्टी आंदोलन, डॉक्टर टी एम नायर थे इसमें, पी त्यागराज चेट्टी थे, सी एन मुदलियार थे इसमें प्रमुख नेतृत्वकर्ता। मध्यस्थ जातियों से संबद्ध थे ये। 1916 में ये आंदोलन शुरू हुआ मद्रास वाले क्षेत्र में। पहले के समय में ब्राह्मण वर्ग का बहुत ज़्यादा वर्चस्व था, अब इन्हीं को चुनौती देने का कार्य किया इस आंदोलन ने। 1916 में the South Indian Liberation Federation S I L F इसकी भी स्थापना की गई। 1930 में सरकार द्वारा कुछ वर्गों का आरक्षण दिए जाने के लिए कुछ प्रयासों को सफलता भी मिली। कांग्रेस के द्वारा हरिजन आंदोलन भी चलाया गया, 1917 से चलता रहा। इसमें पिछड़ी और दलित जातियों के उत्थान के प्रयास किए गए। 1932 में अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोध लीग की स्थापना भी की गई। 1933 में गांधी जी ने भी इसके द्वारा आप देखेंगे हरिजन नामक पत्रिका का प्रकाशन भी किया। तो कांग्रेस हरिजन आंदोलन जो है इसको काफ़ी आगे तक ले जाया गया। आत्मसम्मान आंदोलन, इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे ई वी रामास्वामी नायकर या फिर इन्हें पेरियार नाम से भी जाना जाता है। 1925 में शुरू हुआ तमिलनाडु वाले क्षेत्र में और ब्राह्मणों द्वारा जो जाति भेदभाव किया जा रहा था उसका इसके द्वारा विरोध किया गया। 1910 में फुदी अरासु नामक पत्र का प्रकाशन भी पेरियार जी ने किया था। अछूतों के द्वारा नदार आंदोलन शुरू किया गया जो क्षत्रिय रीति रिवाजों की नकल करते हैं और नदारों के रूप में उभरने के लिए इन्होंने तमिलनाडु में इस आंदोलन को शुरू किया। तो सामाजिक भेदभाव का पहले तो इन्होंने विरोध किया, नादरों के मध्य शिक्षा का प्रसार और उनके सामाजिक कल्याण को प्राथमिकता दी गई। 1910 में नादर महाजन संगम की भी स्थापना हुई। तो ये कुछ जातीय आंदोलन हैं जो एक लिस्ट के फॉर्म में मैंने आपको कवर कराए हैं, एक एक करके देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है, प्रश्न इससे बनते ही हैं।
जातीय आंदोलन के बाद अब पढ़िए किसान आंदोलन। देखिए जो भी छोटे-छोटे आंदोलन हैं इनको साथ में प्रिपेयर करते रहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं से प्रश्न जरूर बन जाता है। Modern Indian history का इम्पोर्टेंट अगर पार्ट बोला जाए तो एक ये भी आता है जिसमें आंदोलन पूछे जाते हैं। तो पहला है टीटू मीर का आंदोलन। इसमें आप देखेंगे कौन-कौन थे, तो टीटू मीर या फिर मीर नाथर अली मुख्य आंदोलन करता थे, इसके नेतृत्व करता थे। शुरू कब हुआ, डेट भी इंपॉर्टेंट है, 1782 से 1831 के बीच ये आंदोलन चलता है पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में। इसका कारण ये था उन हिंदू जमींदारों के विरुद्ध जिन्होंने फराजियों पर दाढ़ी कर लगाया था। अगला है हजोंग और गारो जनजातियों का पागलपंथी आंदोलन। इसमें नेतृत्वकर्ता कौन था, तो करम शाह और टीपू शाह मुख्य नेतृत्वकर्ता था। शुरू कब हुआ, 1825 में, 1835 तक चलता है यह आंदोलन। और इसका क्षेत्र अगर बात किया जाए तो मैमनसिंह जिला था बंगाल में, वहाँ पर इसकी शुरुआत होती है। तो कर वृद्धि का इसमें विरोध किया गया, अंग्रेजों ने हिंसापूर्वक इस आंदोलन को कुचल दिया था। नेक्स्ट है मोपला विद्रोह 1836 से अठारह सौ चौवन के बीच में मालाबार वाले क्षेत्र में। ज़्यादा कर निर्धारण और कृषि योग्य भूमि में कमी के विरुद्ध इस विद्रोह को किया गया था। नील की खेती के लिए किसानों के द्वारा बंगाल में दिगंबर और विष्णु इनके नेतृत्व में नील विद्रोह किया गया। कब? अठारह सौ उनसठ से 1860 के बीच। डेट आपको याद करने में इजी रहेगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ये हुआ था, क्योंकि ये प्रश्न बनते हैं इनसे क्रोनोलॉजी वाले ऑर्डर में लगाने के लिए आएगा तो फिर आप आसानी से कुछ कुछ डेट याद कर सकते हैं। एक दो बार वीडियो को रिपीट करेंगे तो आपको आसानी से डेट भी याद होने लगेंगी। तो ये जो इसका क्षेत्र था वो नादिया बंगाल में था। यूरोपीय नील बागान मालिकों द्वारा जो आरोपित शर्तें थीं इनका विरोध किया गया। इस समस्या के समाधान हेतु 1860 में नील आयोग का गठन भी किया गया था। नेक्स्ट है मराठा किसानों द्वारा दक्कन के किसानों का विद्रोह हुआ 1875 में। महाराष्ट्र का पूना और कारदेश गांव इसके क्षेत्र थे। गुजराती और मारवाड़ी साहूकारों के भ्रष्टाचार का विरोध किया गया। 1879 में आप देखेंगे दक्कन कृषक राहत अधिनियम भी पारित किया गया। रामोसी विद्रोह याद रखिए, इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे वासुदेव बलवंत फड़के। 1877 से शुरू हुआ, अठारह सौ सत्तासी तक ये आंदोलन जारी रहा महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में। अकाल पीड़ितों को सहायता न पहुंच पाने के कारण जो अंग्रेजी सरकार की असफलता थी, ये अकाल पीड़ितों के लिए कोई भी सहायता नहीं दे पाए, इनके विरुद्ध ये आंदोलन शुरू किया गया था। अगला है पाबना विद्रोह। इसके नेतृत्वकर्ता में आप देखेंगे केशव चंद्र राय थे, शंभुनाथ पाल प्रमुख नेता थे ये दोनों लोग। इसके साथ साथ बीसी चटर्जी थे, आरसी दत्त इनके सहयोगकर्ता थे। 1873 में आंदोलन शुरू होता है, पूर्वी बंगाल का पाबना जिला था, बांग्लादेश में आता है। तो जमींदारों की जो जातियां थीं इनका विरोध किया गया, बाह्य भूमि अधिग्रहण कार्यों का विरोध किया गया और इसके लिए 1885 में बंगाल टेनेंसी एक्ट पारित किया गया। एक्ट भी याद रखिएगा उनकी डेट के साथ।
इसके बाद पंजाब कृषक विद्रोह याद रखिए, 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में शुरू हुआ पंजाब में। अपनी भूमि के छीनने पर किसानों द्वारा यह विरोध किया गया था और इसके लिए 1900 में पंजाब भू हस्तांतरण अधिनियम पास किया गया। चंपारण के किसानों द्वारा चंपारण सत्याग्रह किया गया 1917 में। इसमें गांधी जी ने भी नेतृत्वकर्ता के रूप में इनका सहयोग किया था चंपारण बिहार वाले क्षेत्र में। तो यूरोपीय नील बागान मालिकों द्वारा जो आरोपित थी तीन कटिया पद्धति, पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था कि तीन कटिया पद्धति क्या होती है, तो तीन बटे बीस भाग, इस पर इनको नील की खेती करनी पड़ती थी। तो इसी के लिए इन्होंने विरोध जाहिर किया था और चंपारण कृषक अधिनियम इनके द्वारा आप देखेंगे तीन कटिया पद्धति का अंत किया गया चंपारण कृषक अधिनियम द्वारा। तो इसमें गांधी जी ने भी सहयोग किया था। 1915 में गांधी जी भारत आए थे। इसके बाद ये पहले तो दौरा करते हैं पूरे भारत का और फिर इस वाले आंदोलन के लिए इन्हें रामचंद्र शुक्ल आमंत्रित करते हैं और यहाँ पर ये अपना सबसे पहला जो ये आंदोलन है, सत्याग्रह वाला आंदोलन, इसको शुरू करते हैं। हुआ क्या था कि भारत में नील की खेती की जाती थी तीन बटे बीस भाग पर, ये तीन कठिया पद्धति थी। लेकिन धीरे धीरे ये जो नील का है प्रयोग, ये धीरे धीरे बंद हो गया क्योंकि ये हाथों से निर्मित ये उगाया जाता था। लेकिन जो केमिकल के द्वारा प्रोड्यूस किया गया, कंपनीज के द्वारा बनाया गया, जर्मनी के द्वारा जो नील बनाया जाता था वो उपयोग में ज़्यादा आने लगा, तो धीरे धीरे इसकी मांग कम होने लगी। तो भारत के भी जो कृषक थे वो चाहते थे कि इससे अब इनको फुर्सत मिल जाए, वो भी अब ये नील की खेती नहीं करना चाहते थे। जब उन्होंने मना किया तो इसके लिए इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कर आरोपित कर दिया गया। इसी के विरोध में ये लोग आंदोलन करते हैं, जिसमें गांधी जी इनका सहयोग करते हैं और इसके बाद चंपारण कृषक अधिनियम भी पारित होता है। इस आंदोलन में सफलता मिल जाती है। इसके बाद अगला है खेड़ा के किसानों का खेड़ा सत्याग्रह। आंदोलनकारियों का नेतृत्व इसमें गांधी जी ने इसमें भी किया था। गुजरात वाले क्षेत्र में फसल के बर्बाद होने पर भी भू राजस्व की दरों में कोई कमी नहीं की गई थी। इसके विरोध में इन्होंने आंदोलन किया था और बाद में किसानों की मांगे भी मान ली गई थी। इसके बाद है बारदोली सत्याग्रह। इससे संबद्ध व्यक्ति थे कुनबी पाटीदार, जो कि भूस्वामी थे। कुछ और भी अछूत लोग इनके साथ थे। इनके साथ साथ सरदार वल्लभ भाई पटेल भी थे और मेहता बंधुओं का पूर्ण समर्थन था। 1928 में शुरू हुआ सूरत और गुजरात वाली जगह में, मतलब गुजरात की सूरत जगह पर। बम्बई सरकार द्वारा लगान की दरों में 22 प्रतिशत की वृद्धि की गई और उच्च वर्ग की जातियों के विरोध में इस आंदोलन को शुरू किया गया। जब यह आंदोलन हुआ तो इसके बाद लगान की दरें घट गईं, कितनी हो गई, 6.03% लाई गई। और यहीं पर आप देखेंगे जो यहाँ की औरतों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था इस आंदोलन में, तो ये अपने इस आंदोलन के बाद जो वल्लभ भाई पटेल थे इनको सरदार की उपाधि देती हैं। पासी और अहिर जाति के आंदोलन का आप देखेंगे, इसको बोलते हैं एक आंदोलन, ठीक है। तो 1921 से 1922 के बीच ये आंदोलन शुरू हुआ सीतापुर, हरदोई और बाराबंकी वाले क्षेत्र में। लगान में बढ़ोतरी हो रही है या फिर उच्च वर्ग के लोग या जमींदार लोग कोई जातियाँ कर रहे हैं तो उन्हीं के खिलाफ ये सारे आंदोलन आपको इस समय पर देखने को मिलेंगे। तो लगान में बढ़ोतरी का विरोध किया गया। तिभागा आंदोलन याद रखिए, इसमें गरीब बटाईदार और दिहाड़ी पर काम करने वाले कृषकों के द्वारा, किसानों के द्वारा ये आंदोलन किए गए। तो 1946 में हुआ बंगाल वाले क्षेत्र में, इसमें साहूकार और जमींदारों का विरोध हुआ। बरगादारी विधेयक इसके बाद पारित हो जाता है।
अगला है तेलंगाना विद्रोह, जो कि 1946 से उन्नीस सौ इक्यावन तक चलता है हैदराबाद में। यह हैदराबाद के निज़ाम के अधिकारों और जमींदारों के विरुद्ध ये आंदोलन शुरू हुआ था। इसके बाद है बकास्त आंदोलन 1936 में शुरू हुआ। बिहार वाले क्षेत्र में अधिवास अधिकारों से संबंधित जमींदारों की नीतियों के खिलाफ था। तो आज की क्लास में हम लोगों ने जातीय आंदोलन देखे, इसके साथ साथ कुछ किसान आंदोलन भी कवर कर लिए हैं। अगली और क्लास होगी जिसमें जो अन्य जन आंदोलन बचे हुए हैं उसके साथ साथ किसान आंदोलन जो भी बचे हैं वो कंप्लीट कर लेंगे। और आगे वाली क्लास में हम लोग अखिल भारतीय किसान सभा को भी डिस्कस करेंगे, कौन अध्यक्ष रहे, कौन सचिव रहे, ये सारी चीज़ें आगे वाली क्लास में डिस्कस होते रहेंगे। अभी तक आपने जो लिस्ट पढ़ी है मेरे साथ उसको एक दो बार रिपीट करिए, वीडियो को दो चार बार देखेंगे, याद हो जाएगा। अगर आपको नहीं याद आ रहा है तो आप नोट्स बना सकते हैं, या फिर डिटेल एनालिसिस के साथ पढ़ना है, इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, study for civil services का ऐप डाउनलोड करके आप पीडीएफ परचेज कर सकते हैं, या फिर अदर कोर्स जिनकी भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं वो आप परचेज कर सकते हैं। पेड कोर्स लेने पर आपको Gyan sir coupon code apply करना है, 20% का आपको तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसमें आपको फुल स्टडी मटेरियल दिया जा रहा है, डेली प्रैक्टिस कराई जा रही है, आपको पेड क्विज दी जा रही है, टेस्ट सीरीज है, सारी चीज़ें आपको एक जगह मिल जाएंगी। डाउट क्लियर करने के लिए एक ग्रुप बनाया गया जिसमें आप अपने डाउट का डिस्कशन कर सकते हैं और इसके साथ साथ आपको जो क्लासेस हैं वो भी रिकॉर्डेड क्लासेस उसमें दी जाएंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। ऐसे ही और टॉपिक के साथ मैं आती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।